भादो माह में भूल कर भी ना करें ये काम, वरना होगा भारी नुकसान। हिंदू पंचांग के अनुसार भादो का महीना आरंभ हो चुका है। 20 अगस्त से लेकर 18 सितंबर तक भादों का महीना रहेगा। भादो माह को भाद्रपद महीने के नाम से जाना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सावन ही नहीं बल्कि भादो महीने में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए बेहद शुभ माना जाता है। यह माह भगवान श्री कृष्ण और गणेश जी को समर्पित है। शास्त्रों में भाद्र को कल्याणकारी बताया गया है, वहीं भाद्रपद को भद्र परिणाम देने वाला बताया गया है। यह महीना विशेष रूप से व्रत, उपवास, नियम और निष्ठा का पालन करवाता है। यह हिंदू कैलेंडर के अनुसार वर्ष का छठा महीना और चतुर्मास का दूसरा महीना है। इसे भाद्र या भादवा के नाम से भी जानते हैं। भाद्रपद महीने में हिंदू धर्म के अनेक पर्व आते हैं, जिनमें जन्माष्टमी व गणेशोत्सव सबसे अहम हैं। भादो महीने में स्नान, दान और व्रत करने वाले लोगों के पापों का नाश होता है। यह शून्य मास भी कहलाता है, क्योंकि इस महीने में लोक व्यवहार के कार्य निषेध होते हैं। मान्यता है कि यह महीना गलतियों के प्रायश्चित करने के लिए श्रेष्ठ है। भाद्रपद महीना पर्व के लिहाज से तो अच्छा है, लेकिन यह मांगलिक कार्यों के लिए शुभ नहीं माना जाता है। इसमें विवाह, सगाई और नए घर का निर्माण शामिल है। इस माह में भक्ति के साथ साथ स्नान और दान को विशेष बताया गया है। शास्त्रों के मुताबिक भाद्रपद महीने में कई कार्य नहीं करने चाहिए। इसके साथ ही कुछ खाद्य सामग्री पर वर्जना बताई गई है। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए जानते हैं भाद्रपद माह में क्या नहीं करना चाहिए। एक, इस महीने में मन को शांत रखना चाहिए और क्रोध और हिंसा से बचना चाहिए। दूसरों की निंदा और चर्चा करने से बचना चाहिए। इस महीने में आलस्य को त्याग कर धार्मिक कार्यों में लगना चाहिए। दो, भादों के महीने में मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस महीने में मांसाहारी भोजन करने से देवता रुष्ट हो सकते हैं, हो जाते हैं। यह पूजा पाठ में विघ्न पैदा कर सकता है। तीन, इस पवित्र मास में इस बात का भी ध्यान रखें कि दूसरे का दिया हुआ चावल या नारियल के तेल का इस्तेमाल किसी भी प्रकार से ना किया जाए। इससे घर में मुश्किलें पैदा हो सकती हैं। चार, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कहते हैं कि भादों में रविवार का विशेष महत्व है।
इस दिन सूर्य की आराधना करने से व्यक्ति के आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होती है। नौकरी और व्यापार में सफलता मिलती है। संभव हो तो इस माह में सभी रविवार को सूर्य देव को जल अर्पित करें। नमक का सेवन न करें और बाल न कटवाएं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भाद्रपद के महीने रविवार के दिन बाल नहीं कटवाना चाहिए और न ही खाने में नमक का प्रयोग करना चाहिए। पाँच, इस महीने में किसी भी तरह के मांगलिक कार्य नहीं करने चाहिए। इस महीने में मांस, मदिरा, अंडे आदि का सेवन नहीं करना चाहिए। छह, भाद्रपद के महीने में कच्ची चीजों का सेवन न करें। इस महीने में दही और गुड़ का सेवन करने से बचना चाहिए। भाद्रपद मास में गुड़ का सेवन इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि मान्यता है कि भाद्रपद मास में गुड़ के सेवन से पेट संबंधी बीमारी होने का भी डर रहता है तथा बोलने में दिक्कत हो सकती है। भाद्रपद में लहसुन, प्याज, शहद, गुड़, दही भात, मूली, बैंगन, कच्ची चीजें, मांस और मछली सहित किसी भी प्रकार का तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए। तैलीय एवं अधिक मसालेदार चीजें खाने से बचना चाहिए। दो, शरीर की शुद्धि और पवित्रता के लिए एक वक्त का भोजन ही करना चाहिए। तीन, इस माह में सभी तरह की सुख सुविधाओं का त्याग कर देना चाहिए और पलंग पर सोना भी छोड़ देना चाहिए। जमीन पर चटाई बिछाकर उस पर सोना चाहिए। चार, असत्य वचन बोलना, कड़वे वचन कहना, विश्वासघात करना, ईर्ष्या करना, क्रोध करना, यह सभी त्याग देना चाहिए। सात, भाद्रपद के महीने में नशीले पदार्थों तंबाकू, गुटखा, सिगरेट व शराब आदि का सेवन करने से बचें। आठ, इस समय शारीरिक संबंधों से बचना चाहिए। चलिए जानते हैं भाद्रपद माह में क्या करना चाहिए। एक, भाद्रपद माह में भगवान शिव, कृष्ण और गणेश की पूजा करने का मान्यता है। इनकी विधिवत पूजा करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। दो, इस महीने में कई व्रत किए जाते हैं, जैसे कि हरियाली तीज, गणेश चतुर्थी आदि। इन व्रतों को करने से मन को शांति मिलती है और पुण्य अर्जित होता है। तीन, भाद्रपद में दान करना बहुत शुभ माना जाता है। खासकर अन्न, वस्त्र का दान करने से पुण्य मिलता है। चार, भाद्रपद के महीने में गंगा स्नान का विशेष महत्व है। इस महीने में नियमित रूप से स्नान करना चाहिए। विशेषकर नदियों या तालाबों में स्नान करने से शरीर और मन दोनों स्वस्थ रहते हैं। पाँच, इस महीने में मंदिरों में जाकर दर्शन करना और पूजा अर्चना करना शुभ माना जाता है। छह, भाद्रपद के महीने में सात्विक भोजन करना चाहिए। सात, भाद्रपद में कृष्ण भगवान को तुलसी दल अर्पित करें और खुद भी तुलसी दल के जल का सेवन करें। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें।
भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।